प्रदेश सहित राजधानी जयपुर में मिलावटखोरों को लेकर खाद्य विभाग की टीम लगातार कार्रवाई पर कार्रवाई कर रही है, लेकिन मिलावटखोरों में तनिक सा भी खौफ देखने को नहीं मिल रहा है। कारण क्या हो सकते हैं आप सभी समझते हैं। कहीं कार्रवाई के नाम पर विभाग के अधिकारी नोटिस देकर अपना पल्ला झाड़ लेते हैं, तो कहीं न्यूज़पेपर और चैनल्स की हेडलाइन बनने के बाद कार्रवाई ही दम तोड़ देती है। राजधानी जयपुर में भी लगातार कार्रवाई तो हो रही है, खबरें भी रोजाना न्यूज़पेपर और चैनल्स पर चलती है, लेकिन बावजूद इसके धड़ल्ले से वे दुकानें फिर खूब चलती नजर आ रही है। अब इन दुकानों के मालिकों को किसका सानिध्य है ये तो ऊपर वाला ही जाने, लेकिन ये तो तय है कि इनको बचाने वाला या इन मिलावटखोरों को रास्ता बताने वाला भी इनमें से ही कोई है, क्योंकि बगैर विभीषण के लंका पर भगवान श्री राम भी फतेह नहीं पा सकते थे। देखिए, हम किसी कार्रवाई पर संदेह या अफवाह नहीं फैला रहे हैं, लेकिन अधिकारी अगर इन दुकानों पर कार्रवाई करते हैं तो इसके बाद क्या होता है। चर्चाएं तो ये भी है कि जब अधिकारियों की जेब गर्म नहीं होती है तो ये उस दुकान को गर्म करने पहुंच जाते हैं, या यूं कहें मिलावट की खुशबू सूंघकर वहां पहुंच जाते हैं और कार्रवाई कर देते हैं। राजधानी जयपुर में मानसरोवर बहुत बड़ी कॉलोनी मानी जाती है, वहां की आबादी भी निश्चित तौर पर ज्यादा ही होगी। पौष कॉलोनी होने के चलते वहां लोगों की आवाजाही भी बनी रहती है, जिसके चलते मिलावटखोर भी सक्रिय होते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ध्यान नहीं तो सिर्फ प्रशासन का। मीरा मार्ग और मध्य मार्ग स्थित राधा गोविंद जूस सेंटर पर खाद्य विभाग की टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। जांच में पाया गया कि फलों के रस में मीडियम फैट फ्रोजन डेसर्ट मिलाया जा रहा था, जिसमें palm oil, palm kernel oil और सीसम ऑयल थे, लेकिन मिल्क आइसक्रीम का कोई नामो निशान नहीं था। इसके अलावा फलों के शेक और क्रॉस में भी बिना अनुमति के कलर मिलाया जा रहा था, जिसके कई डिब्बे मौके पर पाए गए। जांच में सड़े केले और अन्य फल डीप फ्रीजर में कई दिनों पहले काट कर रखे गए फल प्लास्टिक की थैलियों में मिले। गोदाम में बदबू, टूटी जंग लगी अलमारी, घरेलू सिलेंडर का उपयोग और घटिया क्वालिटी की डेजर्ट का उपयोग भी होते हुए पाया गया। मौके पर भारी मात्रा में मक्खियां, कीड़े मकोड़े और खुली सामग्री खाद्य विभाग की टीम को देखने को मिली। अब देखना ये होगा कि आखिर ये कार्रवाई भी कार्रवाई बनकर रह जाएगी या फिर प्रशासन हकीकत में ही इन मिलावटखोरों पर रोक लगाने में कामयाब हो पाएगा, क्योंकि गहलोत सरकार ने पिछले कार्यकालों में अपने शुद्ध के लिए युद्ध अभियान नाम शुरू किया था, जिसे इस सरकार ने मिलावट पर वार नाम देकर फिर शुरू किया। गहलोत सरकार के समय तो मिलावट करते हुए पाए जाने पर उसकी दुकान के बाहर मैं मिलावट करता हूं भी लिखने के आदेश थे, लेकिन शायद सरकार या उनके नुमाइंदों ने इस योजना का नाम बदलने के साथ-साथ शायद नियम भी बदल दिए।